कि नमस्कार दोस्तों मैं अप्ता दोस्दी बगावट बूड इबनिंग मेरे साथ आज है गोरो भाई और मैं अभी हूँ जश्पूर में यहां दोस्तों हमारा जो जीला है जश्पूर मैं आज जश्पूर सीटी में ही हूँ और मेरे पीछे बेगराण में आप देख सकते है है गड कलेवा जो कि 36 गड का जो भी लोकल फूड है यहां पर मिलता है और अभी हम लोग जा रहे है जश्पूर का सरना एथनिक रिजॉर्ट थोड़ी दर पहले हम लोग जश्पूर पहुंचे हैं बाइक में लेकिन इधर देखे जीजाजी की कार है इसके हम लोग आए वहां बैकुनपूर से हमारे प्रोडीसर शाहिबा जो आजी आई हुई है उनका जन्म दिवस है और आसोला जुलाई है अठारा जुलाई को मेरा जन्म दिन है तो यहां गड कलेवा हम लोग अंदर खूशेंगे लेकिन आज नहीं मैं वीडियो बनाऊंगा वहां ताभी ठ पिछले बार दिन में आए था इस बार रात में आ रहा हूं पहली बार चतिस गड़ के जस्पूर जीला का सरना एथनिक रिजॉट बोलो बेटा यहां पर काफी लोग हैं पाटी कर रहे हैं लेकिन बहुत शांत वाला वाता बरण है म्यूजिक भी बज़ रहा है तो एकदम होले होले इधार एक सर का बिदाई हो रहा है यह देखें बिदाई कारेकरम और यहां पर बार्टे कारेकरम खाना पीना सब कुछ हो गया अब घूमने के लिए हम लोग इदर ओपन थिएटर के तरफ यह ओपन थिएटर है कि यहां पर कुछ प्रोग्राम होगा लोग बैट के देखेंगे उसके लिए यह बारावा इदर है फोटो क्लिक किया था अधिकार है कि इदर देखें दोस्तों अशचतिस गर कलाकृती इस से ना हम अब अब यह दोस्तों शचतिस गर का फेलिक घर और एक बात अब यहां पर जितने भी लाइट जले हुए हैं यह 50 परसंट लाइट बंदा गरए है था і दोस्तों आँर नहीं जारा है ए अभी दीदि केहाँ जारें वहीं रहेंगे गोड मॉनिंक दोस्तों आभी हम लोगको निकलना भी है सोच रहेते हैं, लेकिन नहीं रूखेंगे हम लोग निकलेगे घर के लिए और मेरा test सब्सक्राराय ह البुचते बाद Wayne Rush इस बार सेकेंड डियर उनलाइन एक्जाम में अभी चल रहा है बाइस तारीक के बाद वो सब्मिट भी करना है और उन्तिस तारीक से पहले तो और मैं इधर उदर घूमने में लगा हूँ तो मुझे एक्जाम लिखना पड़ेगा घर जाके है ना और अभी हम लोग जा रहे ह वहां से आने के बाद बच्चे लोगों को भी कहीं घुमाने के लिए लेके जाएंगे अभी तो उनलोग का को ओनलाइन टेस्ट चल रहा था तो अभी उनलोग घर पे ये हैं इधर महराजा चोक है दोस्तों और महराजा चोक के दोनों तरफ तलाब है ये जो तलाब है इस अभी पहुंच गे हम लोग जंगल बाजार गठ कलेवा यहां 36 गठ का लोकल फुड लोकल डिश जो होता है वो मिलता है यह चीला है और मिल्ची का चटनी कैसा है टेस्ट गोर भाई बहुत मास्ट है यह चटनी बहुत अच्छा लग रहा है मुझे तो चीला से ज्यादा अगर आप 36 गठ से बाहर के हैं दोस्तों और चीला क्या का बनता है नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ यह चावल का बनता है 36 गठ के ग्रामेड इलाके में तो लगभग रोज ही चिला का ही नास्ता करते हैं जाला तर इधर देखें कलाकारी ये पूरा बेंबू का बना हुआ है और ये भी अभी ये गड़ कलेवा यहां का बनके तयार नहीं हुआ है लगभग दो चार मेहने और लगेंगे और भी खूबसूरत हो जाएगा तब तो ये और अभी भी रात में बहुत सुन्दर दिखता है यार य से आएंगे बच्चे लोग के साथ और मेरी दीभी आएगी मेरा बड़्डे है कल 17 जुलाई है कल 18 जुलाई है और 21 जुलाई को परीका है तो मैं सोच रहूं कि आज तम लोग चले जाएंगे कल यहां पर नहीं रहेंगे तो परीका और मेरा आज बड़्डे मना लेते हैं एडवास में यहां गड़का लेवा में और शाम को भीड़वाड होती है भी सही है मनाने के लिए तो आगे हैं यहां पर अभी हम लोग और फिर सभी गड़का लेवा जाएंगे बच्चो के साथ केमचो कैसन बाख बोजपूरी और गुजराती मिक्स कर दी कभी राज था नहीं कभी पंजाबी परीका तो आप लोग जानते ही हैं चालो बच्चो यहां मेरे दीदी जीजु लोग पूली स्टाइन में रहते हैं दोस्तों आप लोग तो पता ही है और अब ही जीजु ड्यूटी पे हैं तो हम लोग बज़ा रहे हैं दीदी बच्चे लोग और भाई अगर उनको टाइम मिलेगा तो वो भी आएंगी उधर से ऑफिस से इसी के थोड़ा सा आगे जाके हम लोग को केक लेना है है आज पट्टी चेंज करवाने गई थी पर यह अम्रूत काटते काटते अपना हाथ ही काट गई थी पहुचने वाले हैं अभी फिर से हम लोग गड़कले वालेकिन फर्क इतना है कि उसमें हम लोग बस गवर भाई और मैं थे और अभी बच्चे लोग भी है दीदी भी है रात को आने से और सही रहता है यहां पर अपर में भाई साइब है इधर है फोटो विद गुलाबो इस गुलाबो के साथ आप फोटो ले सकते हैं एक दो तीन चार पाच्छे हैं हम लोग पांची तो है हाँ अच्छा हाँ ठीक है के काटने के लिए जीजू का बेट करेंगे लेकिन पीजा खाते रहते हैं ठंडा हो जाने के बाद पीजा खाने लेक नहीं होता लेटा बटी खोलो है यहां यहां जश्पूर के आस-पास के जो भी दर्शनिस्थल है उनका नाम लिखा हुआ है चित्र भी बना हुआ है देखिए रानिदा राजपूरी पड़ता है रास्ते में देखने को मिलता है आपने देखा होगा इधर आगे अफ़रा चटनी और केक तो है ही जो के भी हम लोग काटने वाले हैं कैचुप बोल रही बेटी यह में देदी फोटो क्लिक कर रही है हमारे चटिसगड का लोकल फुड यह देखने में एक दम प पास्ता बोल सकते हैं आप लोग इसको सही है सही पोस्ट कर दिया जीजू भी आ चुकी है अभी तो इधर केक रेड़ी है केक कटिंग के बाद इधर खाने पीने के तियारी मैं लाइफ में दूसरी बार केक काट रहा हूं है सुच मैं है एपी बर्ड़े टू यूर आप लोगों ने मुझे हैपी बर्ड़े विश किया आप सबको थैंक यू बहुत सारे लोग कर भी चुके हैं और जब वीडियो डालूगा तो करेंगे भी एडवांस में आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवार इसना प्यार देने के लिए ऐसे प्यार बनाए रखे इसका ठीक है याफ रखे रखे में नोटेचकर करना देने के लिए अच्छल्ट वर्ब्रेश्ट को का दाओ और दो अच्छल्ट में अधर मेरिका शेटकर दीए वीडियो कॉल में हमारे साथ बड़्डे सेलिब्रेशन कर रही हैं यह देखिए दिवाल घड़ी रिंग में यह अच्छा कॉंसेप्ट लगा अब जा रहे हैं से यार यहां पर प्राइस वगेरा सही है खाने पीने का बहुत ज़्यादा महेंगा नहीं है मैंने तो सुना था कि कुछ ज़्यादा ही महेंगा है लेकिन ऐसा नहीं है पहुंच गये वापस यहां रूम पे अभी गर के लिए निकलने वाले हम लोग अभी दुख मना रहे हैं दोस्तों क्या हम लोग बिशट जाएगे हैं न वेटी परी मेनू को तेनू की बहुत याद आएगी मेनू की तेनू की बढ़ी याद आएगी सच में देख लिया मुझे दिया है पूर्वी ने तांकियो तांकियो तो फाइनली में जा रहो हूं बाई प्रांश्टी गुसा है मेरे से चले जा रहे हो बोलके चल ठीक है ना ना नहीं दोस्तों रास्ते में रुप गए है यह देखिए को है क्या बोलते इसको यार यार यह एक अलग प्रकार का प्रजाती है अब अब हम इसे डिस्टरब नहीं करेंगे चले अब सिधा पहुचने टाइम पर वीडियो बनाओंगा इतने सन लेट में आऊंग ने खलता है